साढ़े तीन लाख रुपए में आपको इक्कीस फीचर मिल रहे हैं। एंड वर्थ वगैरह की बात करें तो भाई फीचर्स की वर्थ तो है ही, आपको काफ़ी अच्छे फीचर मिलते हैं जो हाई एंड फीचर्स हैं। स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड फ्रेम में जो आप दो गाड़ियां देख रहे हैं दोनों ही Kia seltos हमारे सामने खड़ी है। इन दोनों में है price comparison and feature comparison हम यहाँ पर करने वाले हैं। राइट में जो आप गाड़ी देख रहे हैं सिल्वर कलर के अंदर जो खड़ी है HTE base variant खड़ा हुआ है डीजल के अंदर। एंड लेफ्ट में जो गाड़ी देख रहे हैं वाइट कलर के अंदर ये आपकी खड़ी है HTK plus diesel के अंदर। एक्सशोरूम वगैरह की बात करें तो भाई बेस वेरिएंट का जो एक्सशोरूम कॉस्ट करता है डीजल के अंदर fourteen lakh twenty one thousand ex showroom cost करता है। वहीं HTK plus पर अगर आप जाते हैं डीजल पर तो एक्सशोरूम कॉस्ट करता है seventeen lakh seventy eight thousand, करीब तीन लाख सत्तावन हज़ार रुपये आपको कॉस्टली पड़ता है HTK plus base variant से। तो करीब साढ़े तीन लाख रुपए का भाई ये फ़र्क आपका हो गया। एंड इतने प्राइस पॉइंट पर ये साढ़े तीन लाख रुपए में आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिलते हैं HTK plus के अंदर, वही आज हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं। वीडियो के एंड तक बने रहो। तो की से स्टार्ट करते हैं भाई, दोनों ही की आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ मिल जाती हैं। बट राइट में जो आपकी ये वाली की देख रहे हैं ये है आपके बेस वेरिएंट की। लॉक अनलॉक एंड बूट होल्ड करके बूट अनलॉक आप यहाँ पर कर सकते हैं। फ्लिप की आपको देखने को मिलती है। एंड लेफ्ट वाली जो की है इधर आपको मिलते हैं चार ऑप्शन, लॉक अनलॉक एंड ये बूट होल्ड करके बूट अनलॉक एंड सेंटर में आपको मिलता है ये होल्ड करके इंजन स्टार्ट आप कर सकते हैं। एंड ये कीलेस एंट्री के साथ यहाँ पर आती है, पुश स्टार्ट आता है भाई HTK plus के अंदर। एंड दोनों ही की आपको दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ देखने को मिलती है। एंड की को रखते हैं पॉकेट में। फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं भाई, बेस वेरिएंट में आप फ्रंट लुक अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो सिंगल प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको मिलता है। दोनों में ही आपको सिंगल प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलेगा। जबकि बेस में आपको इधर मिलता है भाई हेलोजन बल्ब के साथ parking light and turn indicator halogen bulb के साथ मिलता है। फॉग लैंप वगैरह आपके मिसिंग है। जबकि HTK plus में अगर आप देखते हैं तो इधर आपको LED DRL यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। बेस वेरिएंट में आपको DRLs नहीं मिलती है एंड सेम आपको हेलोजन बल्ब के साथ टर्न इंडिकेटर मिलने वाला है। नीचे आप देखते हैं तो प्रोजेक्टर के साथ आपको मिलते हैं फॉग लैंप एंड ये ग्लॉसी फिनिश वगैरह इधर मिल जाती है। जबकि बेस वेरिएंट में फॉग लैंप आपको मिसिंग मिलते हैं। फ्रंट में चार आपको मिलते हैं front parking sensor and base variant में आपको पार्किंग सेंसर वगैरह नहीं मिलते हैं फ्रंट में। बाकी की प्रोफाइल आपको सेम मिलने वाली है, चाहे वो फ्रंट में सिल्वर कलर के अंदर स्किड प्लेट हो या फिर आपकी मैट फिनिश के अंदर रेडिएटर ग्रिल हो, सारी चीज़ें आपको सेम मिलती हैं। ये तीन चीज़ों का ही फ़र्क आता है। LED DRL का फ़र्क हो गया, front fog lamp and front में आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। तो ये तीन चीज़ों का फ़र्क आपका फ्रंट में रहने वाला है, बाकी और कोई फ़र्क नहीं है। साइड प्रोफाइल की तरफ देख लेते हैं एक बार क्या फ़र्क आता है। एंड साइड प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो भाई बेस वेरिएंट HTE के अंदर आपको मिलता है 16 इंचेस का टायर साइज स्टील रिम के साथ। एंड अगर आप देखते हैं HTK plus में तो इधर आपको मिलता है सिल्वर कलर के five spoke alloy wheels and जो टर्न इंडिकेटर है फेंडर पर आता है बेस वेरिएंट के अंदर। HTK के अंदर आपको हाँ ORVM पर दे दिया है, LED दिया है, इधर आपको मिलता है हेलोजन बल्ब के साथ। एंड बाकी साइड से आपको टोटली सेम मिलती है। टॉप पर जो फ़र्क आता है इधर आपको ग्रे कलर के अंदर रूफ रेल्स देखने को मिल रही हैं, बट इधर आपको रूफ रेल्स वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलती हैं। बाकी क्लाइडिंग वगैरह, ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह, इन सब चीज़ों में कोई फ़र्क नहीं आता है, टोटली सेम आती है भाई साइड प्रोफाइल। सिर्फ जो फ़र्क आता है एलॉयज़ का एंड टर्न इंडिकेटर का आता है। एंड रियर प्रोफाइल में भी भाई काफ़ी सारे फ़र्क आपको देखने को मिलते हैं छोटे छोटे, वैसे तो ऑलमोस्ट सेम ही लग रही है। बाकी इधर आपको जो मिलता है एलईडी टेल लैम्प सेटअप मिलता है। बाकी बेस वेरिएंट में जो आपको मिलता है वो आपको मिलता है हेलोजन बल्ब के साथ। ऑटो के बैजिंग वो तो भाई ऑटोमेटिक आईडी है, बाकी और कोई फ़र्क नहीं है। एंड रिवर्स पार्किंग सेंसर दोनों वेरिएंट्स के अंदर आपको मिलते हैं। रियर स्किड प्लेट आपको दोनों वेरिएंट्स के अंदर मिलती है। इधर जो आपको मिलता है रिवर्स पार्किंग कैमरा देखने को मिल जाएगा। बेस वेरिएंट में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा देखने को नहीं मिलता है। डिफॉगर एंड वाइपर इस वेरिएंट के अंदर आपको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, बेस वेरिएंट में वो भी आपको नहीं मिलते हैं। एंड बात की जाए बूट वगैरह की तो बेस वेरिएंट से ही आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है, दोनों गाड़ियों में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिलने वाला है। पार्सल ट्रे वगैरह आपको ना बेस वेरिएंट में मिलती है ना HTK प्लस में आपको देखने को मिलती है। सिर्फ छोटा सा फ़र्क जो बूट में आता है वो आता है ट्रंक लाइट का। बेस वेरिएंट में आपको ट्रंक में लाइट नहीं मिलती है, बाकी HTK plus में आपको लाइट मिल रही है। तो ये जो आता है भाई रियर का एंड बूट का फ़र्क आता है, ये तीन चार आपके फ़र्क हैं, बाकी और कोई फ़र्क नहीं है। एंड ये आगे अभी हम HTE base variant के इंटीरियर में, इसमें भाई आपको थोड़े बहुत ही फीचर देखने को मिलते हैं। तो पहले मैं आपको HTE variant के फीचर दिखा दूँ, उसके बाद HTK plus के फीचर हम देखेंगे। डोर्स वगैरह आप देखते हैं, सॉफ्ट टच वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है, पूरा प्लास्टिक है, ऑल पावर विंडो मिलती है, कोई भी विंडो वन शॉट डाउन नहीं है। सिल्वर के साथ ही आगे डोर लॉक एंड स्पीकर वगैरह के लिए आपको स्पेस मिलता है, स्पीकर नहीं मिलते हैं। O R V M joystick के थ्रू मैनुअल एडजस्टेबल है, मैनुअल फोल्डेबल है। एंड ड्राइवर सीट की बात करें तो सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेबल आपको देखने को मिलती है। एंड गाड़ी के अंदर बैठते हैं तो स्टीयरिंग व्हील राउंड शेप में मिलने वाला है। एम I D screen के कंट्रोल आपको देखने को मिलते हैं और कोई भी कंट्रोल आपको नहीं मिलेगा। 10.25 इंचेस की डिजिटल डिस्प्ले आपको मिलती है एम I D screen की। एक बार मैं आपको डिस्प्ले दिखा भी देता हूँ, कुछ इस तरीके की आपको मिलेगी। ये कुछ इस तरीके की डिजिटल डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। सेंटर में इंफोटेनमेंट वगैरह आपका मिसिंग है भाई, एसेसरी में आपको लगवाना होगा। एंड जो एसी है वो आपको मैनुअल मिलने वाला है, मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ मिलता है I R V M. इधर आपको सनग्लास होल्डर ये मिल गया। एंड सेंटर कंसोल अगर आप देखते हैं तो ये आपको सिल्वर टच इधर आपको देखने को मिलता है, टू कप होल्डर, सेंटर में सॉफ्ट टच के साथ आर्मरेस्ट मिल जाता है, ओपनेबल है। एंड अब चलते हैं रियर की तरफ। रियर में आपको क्या कुछ मिलता है, सनसेड आपको कंपनी फिटेड मिल जाती है, बाकी सॉफ्ट टच वगैरह का यूज़ इधर भी नहीं किया है। एंड रियर एसी वेंट वगैरह मिल जाएंगे, दो आपको मिलते हैं टाइप सी पोर्ट, फोन वगैरह रखने के लिए स्पेस आपको मिल जाता है। सेंटर में कोई आर्मरेस्ट वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो ये थी भाई अपनी बेस वेरिएंट HTE। अब चलते हैं HTK plus में आपको क्या कुछ एक्स्ट्रा मिलता है। एंड अभी चलते हैं HTK plus के इंटीरियर में। सबसे पहले डोर्स पर मैं आपको दिखा दूं तो इधर आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाता है, बेस में आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है। एंड डोर करते हैं ओपन। इंटीरियर आप देखते हैं भाई कुछ इस तरीके का same single tone matte finish के अंदर ब्लैक इंटीरियर आपको देखने को मिलता है।
डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम सॉफ्ट टच वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है, जैसे आपको बेस वेरिएंट में मिलती थी। ऑल पावर विंडो मिलती है, बट ड्राइवर विंडो आपको वन शॉट डाउन मिल रही है HTK plus के अंदर, जो आपको HTE के अंदर नहीं मिलती है। O R V M electric adjustable मिल जाते हैं, बेस वेरिएंट में आपको मैनुअल एडजस्टेबल मिलते हैं। बाकी फोल्डेबल दोनों में ही आपको हाथ से करने होंगे, मैनुअल है। स्पेस वगैरह आपको सेम मिलता है, बोतल होल्डर वगैरह, बट भाई इधर आपको मिल जाते हैं चारों ही डोर्स में चार स्पीकर एंड फ्रंट में आपको दो ट्वीटर वगैरह भी मिल जाते हैं। बेस वेरिएंट में आपको इधर सिर्फ स्पेस मिलता है, बाकी स्पीकर वगैरह ट्वीटर वगैरह कुछ नहीं मिलते हैं। एंड बात की जाए सीट्स वगैरह की, तो सीट आपको भाई बिल्कुल टोटली सेम मिलती है, फैब्रिक के साथ आती है दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर एंड थोड़ी हार्ड सी है, उतना सॉफ्ट नहीं है। सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेबल के साथ आपको देखने को मिलती है बेस में भी एंड ये थर्ड बेस के अंदर भी। सीट्स वगैरह में कोई फ़र्क नहीं आता है। एंड अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर, तो स्टीयरिंग व्हील आप देखो यार भाई, इधर आपको जो मिलता है फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है। बेस में जो है आपको पूरा राउंड शेप में मिल रहा था। लेदर कवर का यूज़ यहाँ पर किया है। लेफ्ट में आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल मिल जाते हैं, ये एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। राइट में आपको एमआईडी के कंट्रोल दोनों वेरिएंट्स के अंदर मिलते हैं, बट इधर आपको क्रूज कंट्रोल वगैरह भी मिल जाता है, तो ये आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। पैडल शिफ्टर भाई आ जाते हैं इस वेरिएंट के अंदर, ये आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। राइट साइड में दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर traction control, idle start stop, light leveller वगैरह सेम मिलते हैं, बट इधर आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप मिल जाता है, ये एक्स्ट्रा है। बेस वेरिएंट के अंदर आपको की लगानी पड़ रही थी। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह आपको दिखा दूँ, इग्निशन कर लेते हैं ऑन। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको टोटली सेम मिलता है भाई, जैसा आपको बेस वेरिएंट में मिल रहा था। 10.25 इंचेस का डिजिटल डिस्प्ले इधर आपको मिली है, सेम आपको बेस वेरिएंट में मिलती है। फीचर वगैरह भी आपको टोटली सेम मिलते हैं, जो भी डिस्प्ले बेस वेरिएंट में आपको डिस्प्ले करता है एमआईडी स्क्रीन सेम आपको यहाँ पर डिस्प्ले होते हैं। थोड़ा फ़र्क भाई इधर आ जाता है, एट इंचेस का टच इंफोटेनमेंट स्क्रीन आपको इधर मिल जाती है एप्पल का एंड्रॉइड ऑटो वगैरह के साथ। बेस वेरिएंट में आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती ही नहीं है, आपको अलग से लगवानी होती है। एंड रिवर्स पार्किंग कैमरा इस वेरिएंट के अंदर आता है, तो भाई कैमरे की एक बार क्वालिटी मैं आपको दिखा दूँ रिवर्स गियर एंगेज करने के बाद, तो ये भाई काफ़ी अच्छा नीट एंड क्लीन आपको कैमरा देखने को मिलता है। बाकी कैमरे का फ़र्क हम पहले ही दिखा चुके हैं, रियर जब हमने दिखाया था, तो ये कोई अलग चीज़ नहीं है। एसी का फ़र्क इधर आ जाता है भाई, इधर आपको मिल रहा है ऑटो एसी, बेस वेरिएंट में आपको मिलता है मैनुअल एसी। बाकी स्पेस वगैरह आपको टोटली सेम मिलते हैं। इधर आपको एक यूएसबी पोर्ट एक्स्ट्रा मिल जाता है, उधर आपको सिर्फ टाइप सी पोर्ट एंड एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल रहा था। एंड ये आईवीटी ट्रांसमिशन के साथ यहाँ पर गाड़ी खड़ी हुई है भाई। बाकी बेस वेरिएंट हमारा मैनुअल खड़ा खड़ा था, तो ये तो भाई ट्रांसमिशन का फ़र्क हो गया, इससे फीचर्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। मैनुअल की हम बात कर रहे हैं तो इधर सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन आपका आ जाएगा, बाकी और कोई फ़र्क नहीं रहेगा। फीचर आपके टोटली सेम रहने वाले हैं। फ्रंट पार्किंग सेंसर के लिए बटन भाई ऑब्वियसली सेंसर दिए हैं तो बटन यहाँ पर रहेगा। एंड ये जो फिनिश मैंने आपको दिखाई थी बेस वेरिएंट के अंदर, वो आपको सिल्वर टच के साथ मिल रही थी। इधर आपको ये ग्लॉसी ब्लैक के अंदर देखने को मिलती है। बाकी सेंटर कंसोल आपको टोटली सेम मिलता है, two cup holders, manual hand brake same आपको आर्मरेस्ट मिलता है सॉफ्ट टच के साथ, स्पेस वगैरह टोटली आपको सेम मिलते हैं। मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ I R V M base variant के अंदर भी आपको मिलता है। सनग्लास होल्डर आपको बेस वेरिएंट के अंदर भी मिलता है। दो आपको रीडिंग लैंप बेस वेरिएंट के अंदर भी मिलते हैं, बट इधर आपको मिल रहे हैं एलईडी एंड उधर आपको मिलते हैं हेलोजन बल्ब के साथ।
एंड इधर आपको भाई सनरूफ पैनारोमिक मिल जाता है, ये एक्स्ट्रा है बेस वेरिएंट के अंदर आपको सनरूफ देखने को नहीं मिलता है। एंड ये वन शॉट ओपन है, आपका कर्टेन भी एंड सनरूफ भी अलग अलग आपको प्रेस करने की जरूरत नहीं है। एंड वन शॉट ये क्लोज भी हो जाता है, पहले ही आपका सनरूफ क्लोज होगा देन वो कर्टेन साथ के साथ भाई आ रहा है। सनरूफ क्लोज होते ही भी आपका कर्टेन क्लोज हो जाएगा, वन शॉट वन शॉट ये पूरा क्लोज होने वाला है। तो ये चीज़ एक्स्ट्रा थी। तो भाई इंटीरियर में अगर आप देखते हैं ड्राइवर सीट पर स्टीयरिंग में बहुत सारे फ़र्क आ जाते हैं, लेदर कवर का एंड एम आई डी का, सॉरी इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स का एंड क्रूज कंट्रोल का, पैडल शिफ्टर का, चार फ़र्क तो आपको स्टीयरिंग में मिलते हैं। पुश स्टार्ट का फ़र्क इधर आ गया, इंफोटेनमेंट स्क्रीन का फ़र्क आ गया, ऑटो एसी का फ़र्क आ गया, यूएसबी पोर्ट का फ़र्क आ गया, ग्लॉसी फिनिश का फ़र्क आ गया, टॉप पर आपको सनरूफ का फ़र्क आ गया। तो ये फ़र्क आपको देखने को मिलते हैं। एंड अब चलते हैं एक बार रियर की तरफ। रियर सीट पर आपको क्या कुछ फ़र्क मिलता है वो भी देख लेते हैं। डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ आपको डोर मिलते हैं भाई, सेम आपको बेस वेरिएंट में मिल रहे थे, सनसेट आपको कंपनी फिटेड मिल गई, स्पीकर वगैरह एक्स्ट्रा मिल रहे हैं तो वो कोई अलग पार्ट नहीं है, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। एंड सीट्स वगैरह अगर आप देखते हैं तो सेम ही आपको सीट मिलती है, आर्मरेस्ट वगैरह इधर भी नहीं मिलता है, फिक्स्ड ही आपको हेडरेस्ट वगैरह मिलने वाले हैं, रियर एसी वेंट वगैरह, दो आपको टाइप सी पोर्ट एंड स्पेस वगैरह टोटली सेम मिलता है। रियर सीट पर आपको एक चीटी बराबर भी फ़र्क नहीं आता है बेस एंड थर्ड बेस के अंदर जो फ़र्क था भाई आपका फ्रंट सीट पर ही था सारा, और कोई फ़र्क नहीं है इंटीरियर में। तो यार ये थी आपके सामने भाई H T E and H T K plus का भाई कंपैरिजन वीडियो। दोनों में टोटल जो फ़र्क आए भाई 21 फीचर्स का फ़र्क आता है, 21 का, 10 जो आते हैं एक्सटीरियर में आते हैं एंड 11 जो आते हैं इंटीरियर में आते हैं। 21 फीचर्स आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं HTK plus में। साढ़े तीन लाख रुपए में आपको इक्कीस फीचर मिल रहे हैं। एंड वर्थ वगैरह की बात करें तो भाई फीचर्स की वर्थ तो है ही, आपको काफ़ी अच्छे फीचर मिलते हैं जो हाई एंड फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं HTK plus में। डिपेंड करता है आपको उन फीचर्स की नीड है या नहीं, बाकी वर्थ में भाई कोई कमी नहीं है, दोनों ही गाड़ियाँ वैल्यू फॉर मनी है, दोनों ही वेरिएंट वैल्यू फॉर मनी है। अब आप पर डिपेंड करता है आपका बजट है या नहीं है, आपकी नीड है या नहीं है। बाकी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.